जैसा गाइस मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं एक और realme 6 Pro आप लोग को GIVEAWAY करूंगा, तो आप में से कोई भी एक बंदा जीत सकता है। बड़े सिंपल से स्टेप है जीतने के लिए, आपको नीचे कमेंट करना है अपनी ट्विटर आईडी और कुछ भी लिख सकते हो आप इस फ़ोन के बारे में। इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और मैं इंस्टाग्राम पर लाइव आऊँगा एट शौकीन संचित और बिल्कुल लाइव रिजल्ट निकालूंगा, तो वहाँ पर भी फॉलो ज़रूर कर लेना। अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं techbar. और आज आप लोगों से मैं बात करने वाला हूँ realme 6 Pro के फुल review के बारे में। अब कुछ दिनों से मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ और आज आप लोगों को मैं हर एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा अपने एक्सपीरियंस के साथ। अगर मैं स्टार्ट करूँ इस फ़ोन के डिज़ाइन से, तो इसके अंदर मुझे दो बहुत ही प्रीमियम चीज़ लगी। सबसे पहली बात ये कि हाँ भाई, इन दिनों में बहुत ज़्यादा दिल्ली के अंदर बारिश चल रही थी, तो इस फ़ोन को जब मैं बाहर लेकर गया थोड़ी बहुत इस पर मतलब पानी गिर गया, तो मुझे लगा कहीं ख़राब ना हो गया हो फ़ोन, बट मुझे बाद में पता लगा कि एक वाटर प्रूफ डिज़ाइन के साथ आता है। इसके अंदर बहुत सारी लेयर दी गई है जिससे इसके अंदर पानी नहीं जाएगा। तो ये मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग और प्रीमियम टच लगा। और इसको थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए टेस्टिंग को मैं सीधा इसको एक पानी के बाउल के अंदर आप लोग को डालकर दिखाता हूँ, और मैंने तब इसको यूज़ किया और तब भी ये चल रहा था। तो ये बहुत ही मतलब इफेक्टिव चीज़ कर कर दिखाई है इस प्राइस रेंज के अंदर। दूसरी प्रीमियम चीज़ फ़ोन की ये है कि जिसका बैक पैनल है वो ग्लास के साथ आता है और वो भी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है। गोरिल्ला ग्लास 5 होने की वजह से दो बातें अच्छी हो जाती है कि स्क्रैच कम से कम इसमें देखने को मिलेंगे और हाँ भाई ये टूटने का भी कम से कम डर रहेगा। और मैंने इस फ़ोन को यूज़ किया है केस के साथ, उसके पीछे बड़ा सिंपल सा रीज़न है, जो इस फ़ोन का camera बम्प है वो बहुत ज़्यादा है। तो और मेरी बड़ी आदत है, मतलब बुरी आदत आप बोल सकते हो कि मैं इसको फ्लैट सरफेस पर रख के यूज़ करता हूँ जनरली फ़ोनों को, कभी भी कोई चैटिंग करनी होती है तो, क्योंकि मैं लगातार लैपटॉप पर काम कर रहा होता हूँ। तो हाँ, मैंने केस के साथ किया जिससे वो camera बम्प छुप जाए, मतलब ढक जाए पूरे डिज़ाइन के साथ। तो ये भी एक चीज़ है। बाकी मैंने अनबॉक्सिंग टाइम पे आप लोग को एक बात बताई थी कि ये फ़ोन मुझे बहुत ही हैवी लगा है, मतलब उठाते ही। तो हाँ भाई, वो चीज़ इस वाली स्टेटमेंट में मैं अभी भी स्टिक करूँगा। हैवी तो है फ़ोन, बट हाँ अगर लंबे समय तक इस फ़ोन के अंदर चैटिंग करते तो हाथ नहीं दुखता। तो ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कंफर्टेबिलिटी। बाकी कंफर्टेबिलिटी में एक और चीज़ आप लोग को बता देता हूँ, जो इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर का जो वो है ना, मतलब पोजीशन, वो बिल्कुल परफेक्ट है। मेरे हाथों के अकॉर्डिंग तो बिल्कुल परफेक्ट है, मेरे थोड़े बड़े हाथ है, बट जैसे इस फ़ोन को होल्ड करते हैं पावर बटन पे हाथ जाता है और फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड बिल्कुल मज़ेदार है, बहुत अच्छी है। स्वेट में भी खुलती है, बारिश में भी खुल रहा था, तो मतलब ओवर रिस्पॉन्सिव आप इसको बोल सकते हो। हाँ भाई, और फ़ोन के लेफ्ट साइड में हमें वॉल्यूम रॉकर्स देखने मिल जाते हैं, जो कि मैं अपनी इंडेक्स फिंगर से मतलब नेविगेट कर सकता हूँ। तो मेरे को यहाँ पर कंफर्टेबिलिटी में कोई भी कमी नहीं लगी है। तो और मैं एक और बात आप लोग को बता देता हूँ कि काफ़ी सारे लोगों को, मतलब जितने मेरे टीम मेंबर है, मेरे फैमिली मेम्बर है, सबको इस फ़ोन का डिज़ाइन कुछ ज़्यादा ही पसंद आया है। बड़ा सिंपल सा रीज़न है, मेरे को जो है ऑरेंज वाला कलर ज़्यादा पसंद है, बट मेरे पास ये ब्लू है और ये सच में ब्लू कुछ ज़्यादा ही अट्रैक्टिव बना देता है इस फ़ोन को। तो हाँ भाई, मेरे को कहना पड़ेगा कि अच्छे डिज़ाइन के साथ साथ इस फ़ोन के अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स भी है। बाकी फीचर्स की बात करूँ तो ट्रिपल स्लॉट होना मेरे को पता है कि भाई आप लोगों के लिए कितनी एडवांटेज वाली बात होती है, हर किसी को ट्रिपल स्लॉट चाहिए, तो वो है इस फ़ोन के अंदर।
अच्छे खासे स्पीकर्स डाले हुए हैं, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए। और हेडफोन जैक के आउटपुट के बारे में बात करूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि जिसका बेस और ट्रेबल है बिल्कुल अच्छे से इक्वलाइज किया गया है, मतलब मुझे काफ़ी अच्छा आउटपुट लगा है, तो आप इस पर रिलाई कर सकते हो। और पता नहीं क्या करता है, मतलब पीछे क्या प्रोसेसिंग चल रही है हेडफोन जैक के आउटपुट के अंदर, मतलब वोकल्स बहुत ही अच्छे आते हैं इस वाले मतलब हेडफोन जैक के आउटपुट से, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर मैं बात करूँ नेटवर्क्स के बारे में तो मैंने इस फ़ोन के अंदर जियो की सिम डाली थी और जियो बहुत अच्छा चलता है दिल्ली के अंदर। बट हाँ, मैं आपको बता सकता हूँ कि नेटवर्क्स के मुझे कोई भी इशू फेस नहीं हुए हैं। और अगर मैं बात करूँ एयर पीस की ऑडियो क्वालिटी के बारे में तो मुझे वो भी बहुत अच्छा लगा, मतलब बहुत लाउड एयर पीस है, बिल्कुल क्लियरली सुनाई देता है अगर आप ट्रैफिक में भी कुछ आवाज़ सुनते हो तो। और हाँ, स्पीकर्स की भी मैं यहाँ पर भी बताना चाहूँगा, जो इसकी रिंग टोन है मुझे वो भी बहुत अच्छी लगी और वो भी ट्रैफिक में सुन जाती है। तो ये कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है जो मैं आप लोग को क्लियर करना चाहता था। वहीं पे अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन के फ्रंट के बारे में तो यहाँ से ये फ़ोन और भी ज़्यादा प्रीमियम बन जाता है। अगर आप ऊपर की साइड में camera कटआउट देखते हो, ये मुझे मतलब यार दिन पे दिन कुछ ज़्यादा पसंद आ रहा है, मतलब और भी और कंपनियां दे रही है, बट हाँ इन्होंने अच्छी इंप्लीमेंटेशन की है, बिल्कुल क्लीन camera कटआउट है, जो बेजल्स है वो भी काफ़ी कम है, तो हाँ भाई कुछ ज़्यादा प्रीमियम फील देता है। गाइस पता है अच्छी बात क्या है कि इस फ़ोन की जो डिस्प्ले वो 6.6 इंच की है, जो बहुत ज़्यादा मानी जाती है, स्टिल ये फ़ोन है ना बड़ा फील नहीं होता, मतलब अनकंफर्टेबल फील नहीं होता, तो ये इंटरेस्टिंग बात है। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ कलर एक्यूरेसी के बारे में, सेचुरेशन, शार्पनेस डिस्प्ले की कैसी है, मतलब ओवरऑल डिस्प्ले का पैनल कितनी अच्छी क्वालिटी का है, तो मैं आप लोग को पहले एक वीडियो चलाकर दिखाता हूँ और मैं आप लोग को बता देता हूँ कि भाई मेरे को तो अभी तक पसंद आया है। मैं इसको आउटडोर में भी लेकर गया हूँ, मेरा धूप का बहुत ज़्यादा काम रहता है, मतलब मेरे को धूप में फ़ोन ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है, तो ब्राइटनेस मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी, बिल्कुल क्लियरली विजिबल रहता है। और एक और बात आप लोग को बता देता हूँ कि डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर हमें बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और अगर मैं बात करूँ इसके कलर टेम्परेचर के बारे में तो मुझे जो है ना कूल टोन बहुत पसंद है डिस्प्ले के अंदर, तो आप कूल भी कर सकते हो सेटिंग्स में जाकर। और वहीं पर अगर आप चाहते हो कि अंधेरे के अंदर वार्म टोन हो जाए तो वो भी पॉसिबल है। तो हाँ, डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर हमें जो है बेसिक देखने को मिल जाती है। और व्यूइंग एंगल्स भी मेरे को बिल्कुल अच्छे लगे। मैं अगर आपको बिल्कुल कॉर्नर से भी डिस्प्ले दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि विजिबल है। तो हाँ भाई डिस्प्ले मुझे कोई भी खास कमी नहीं देखने को मिली है। अब बात कर लेते हैं सबसे मेन टॉपिक के बारे में, जो कि इस फ़ोन को मतलब खास बनाता है, वो इस फ़ोन के कैमरे। यहाँ पर हमें बैक साइड में चार कैमरे देखने मिल जाते हैं। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल हमारा मेन camera है, बट मैं आप लोग को बहुत सारे camera सैंपल दिखाता हूँ। पता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है गाइस, वो है लो लाइट कैपेबिलिटीज़। अगर एक बजट फ़ोन लो लाइट के अंदर अच्छी फोटोज़ खींच रहा है ना, तो आप उसी से आइडिया लगा लो कि वो सुपर हिट फ़ोन है। मैं आप लोग को थोड़े बहुत लो लाइट सैंपल दिखाता हूँ। ये मेरी सोसाइटी की मैंने रात को फोटो खींची थी। एक बार ऊपर स्काई की तरफ देखो कितने अच्छे बादल आए हुए हैं यार, और नॉइज़ बिल्कुल कम आई हुई है, और वो काफ़ी लो लाइट वाली कंडीशन थी ये। और ऊपर से इसके अंदर मेरे बहुत सारी डिटेल भी मैं देख सकता हूँ। तो मेरे हिसाब से एक्सपोजर और जो स्काई की डिटेल्स है उन सबको देख के चलूँ तो बहुत ही अच्छी फोटो आई है। और इस फोन के अंदर ना मैं सुपर नाइटस्केप थ्री पॉइंट ओ भी देखने को मिल जाता है, जो कि अगर आप ट्राईपोड पे फोन को लगाते हो तो वो बहुत ही लंबे एक्सपोजर वाली फोटोज़ खींचेगा। तो भाई वो बहुत इंटरेस्टिंग है, मतलब अगर आप बहुत ज़्यादा अच्छी फोटोज़ खींचना चाहते हो अंधेरे के अंदर तो वो भी पॉसिबल है।
और अगर मैं बात करूँ आप लोग को थोड़े बहुत डे लाइट शॉट्स दिखाऊँ तो मेरे हिसाब से डे लाइट के अंदर ज़्यादातर फ़ोन अच्छे परफॉर्म कर जाते हैं और ये भी बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। काफ़ी सारी डिटेल रहती है, स्किन टोन भी बिल्कुल ठीक रहती है और अगर मैं लैंडस्केप भी दिखाऊँ तो वो भी बहुत अच्छा कैप्चर कर लेता है। तो यहाँ पर मुझे दूर दूर तक कमी नहीं लगी। आर्टिफिशियल अगर मैं आप लोग को दिखाऊँ तो आर्टिफिशियल के अंदर मेन चीज़ ये होती है कि ब्लर फोटोज़ ना आए, तो यहाँ पर भी बहुत अच्छी डिटेल मेंटेन की है, शार्पनेस भी है, तो मुझे यहाँ पर भी बहुत अच्छी क्वालिटी लगी। अगर मैं पोर्ट्रेट मोड आप लोग को दिखाऊं तो पोर्ट्रेट मोड भी बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ आता है, एजुकेशन बिल्कुल ठीक रहती है और मेरे को ओवरऑल इसकी स्किन टोन भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। और मैं यहाँ पर एक और बात ऐड करना चाहूँगा, अगर आप लोग को सेल्फी लेने का शौक है तो इस फ़ोन के अंदर एक अच्छी फंक्शनैलिटी देखने को मिल जाती है, वो है फ्रंट camera में डुअल देखने को मिलते हैं। सोलह मेगापिक्सल वाला बहुत ही शार्प सेल्फी लेता है, बट जो आठ मेगापिक्सल वाला है वो अल्ट्रा वाइड एंगल वाली सेल्फी लेता है। तो अगर आप ग्रुप सेल्फी लेना चाहते हो या फिर आप चाहते हो कि भाई मैं किसी पीछे वाले एरिया को भी कवर करूँ अपनी फ़ोटोज़ के अंदर, तो ये चीज़ भी पॉसिबल है। तो इसके सैंपल भी आप लोग देख ही चुके हो। तो मुझे इसका फ्रंट camera भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया हर एक कंडीशन के अंदर। और अब बात करते हैं इस फ़ोन के camera फीचर्स के बारे में, क्योंकि ये फ़ोन कुछ ज़्यादा ही camera फीचर्स के साथ आता है। सबसे पहले इसके अंदर हमें हाइब्रिड जूम देखने को मिल जाता है ट्वेंटी एक्स तक का। अब इसमें ना मेरे को एक इंटरेस्टिंग वीडियो याद आ गई एम के बी एस डी की, उसमें ना मार्केस ने एक बहुत अच्छी बात बोली थी कि अगर कोई कंपनी क्लेम करती है कि हम ट्वेंटी एक्स तक जूम कर सकते हैं तो इसका मतलब आप ये तो समझ सकते हो कि आप टेन एक्स तक बहुत ही अच्छी जूम क्वालिटी एक्सपेक्ट कर सकते हो। और अगर मैं आप लोग को इस फोन से फाइव एक्स, टेन एक्स और ट्वेंटी एक्स जूम करके फोटोज़ दिखाऊं तो आप ये भी खींच सकते हो, तो ये भी एक बेनिफिट वाली चीज़ है। दूसरा फीचर जो मेरे को पसंद आया है वो है कि रियल टाइम के अंदर हमें बोके इफेक्ट देखने को मिलता है फ्रंट कैमरे के अंदर भी। अगर मैं यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड करूँ आप लोग को, आप यहाँ पर थोड़ा सा सैंपल देखो वीडियो के अंदर, तो ये भी चीज़ पॉसिबल है। अगर आप व्लॉगिंग करना पसंद करते हो और बैकग्राउंड को ब्लर करना चाहते हो तो ये मुझे बहुत ही कूल चीज़ लगी यार। और हाँ भाई, ऐसे ही अगर आप जब सेल्फी खींच रहे होते हो नॉर्मल फोटोज़ के अंदर भी, तो वहाँ पर भी रियल टाइम में आपको बोके दिखता है कि कैसे एज डिटेक्शन रहेगी। अब तीसरा फीचर इसकी नाइट फोटोग्राफी को लेकर है। यहाँ पर हमें नाइटस्केप थ्री पॉइंट ओ देखने को मिलता है। इसके अंदर एक ट्राइपॉड मोड भी है जो कि 15 सेकंड तक अपने शटर को ओपन रख सकता है और उससे बहुत ही अच्छी मतलब अंधेरे में आप फोटोज़ खींच सकते हो। तो इसका भी सैंपल मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। मेरे हिसाब से अमेजिंग रिजल्ट है। मैंने मतलब इसको पूरा ट्राइपॉड पर रखकर ही फोटो खींची है। और लास्ट फीचर है वीडियो के अंदर, वो है अल्ट्रा स्टेडी मोड। उससे होता क्या है कि अगर आप वैसे अल्ट्रा स्टेडी के थ्रू वीडियो कैप्चर करते हो तो मैं आप लोग को सीधा camera सैंपल दिखाता हूँ फ्रंट और बैक दोनों में, क्योंकि फ्रंट के अंदर भी अल्ट्रा स्टेडी मोड सपोर्ट करता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग रिजल्ट है, जल्दी देखो।
ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है realme 6 pro से और इसके अंदर अल्ट्रा स्टेडी मोड है। मैं आप लोग को भाग के दिखाता हूँ, तब भी देखो कितना कम मतलब शेक आया है इसके अंदर और काफ़ी स्टेबल वीडियो आई है। तो मुझे ये चीज़ बहुत अमेजिंग लगी। फ्रंट से दिखाता हूँ, भी अल्ट्रा स्टेडी देखने को मिल जाता है। अगर मैं तेज़ तेज़ भी मूव कर रहा हूँ तो बिल्कुल आप देख सकते हैं कितने स्टेबल रिजल्ट है। तो मुझे ये भी बहुत अमेजिंग लगा।
और अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, वो है इस फ़ोन की परफॉर्मेंस। अब यहाँ पर इस फ़ोन के अंदर हमें स्नैपड्रैगन 720G देखने को मिल जाता है। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि स्नैपड्रैगन 730G अच्छा है फिर 720G।
तो मैं अगर आप लोग को ऑनेस्टली बताऊं तो दोनों प्रोसेसर के अंदर दूर दूर तक मुझे कोई मेजर डिफरेंस नहीं देखने को मिला है। ये मैं आप लोग को बिल्कुल ऑनेस्टली ये बात रख रहा हूँ। बट वहीं पे अगर मैं डे टू लाइफ के बारे में बात करूँ तो भाई मैं वो बंदा हूँ जो ज़्यादा गेम्स नहीं खेलता, बट हम लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा gaming के लिए भी टेस्ट किया है। और साथ के साथ एन टू टू करके एक ऐप आती है, उसके अंदर स्ट्रेस टेस्ट होता है, तो हमने इसको पूरा स्ट्रेस टेस्ट दो तीन बार रन किया है, बस ये देखने के लिए कि ये कितना मतलब हीट होता है या फिर कितने इसमें प्रॉब्लम आती है। और मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये पास कर गया है, ना ही फ़ोन हीट हुआ है और ना ही इसकी परफॉर्मेंस में मुझे अभी तक कोई डिग्रेड देखने को मिला है। पता है, बड़ी सिंपल सी बात होती है, ज़्यादातर लोग इस चीज़ को इग्नोर कर जाते हैं, सब प्रोसेसर पे पूरा ध्यान दे देते हैं, बट कोई भी सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन पे ध्यान देता ही नहीं। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हर किसी को देखनी चाहिए। और वहीं पे जो realme UI है, पता नहीं क्या किया इन लोगों ने पीछे, सॉफ्टवेयर मैजिक बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज है ये। अगर मैं आप लोग को थोड़ी बहुत ऐप्स खोल कर दिखाऊं या फिर अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं, मैं ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब इन पे लगातार स्विच करता रहता हूं, आप लोग के ईमेल्स, मैसेजेस सब कुछ पढ़ता रहता हूं, तो मैं इन चीज़ों से आप लोग को बता सकता हूं डे टू लाइफ के अंदर बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहता है, खासकर रैम मैनेजमेंट का। मतलब पूरे दिन अगर आप फ्रीक्वेंटली ऐप्स को लोड करते रहते हो तो रैम में रहती है वो, तो पीछे जो है खासकर एआई भी चल रही है। और मुझे अच्छी बात ये लगी कि जो realme UI के आइकन्स है ना, वो मतलब बहुत जल्दी मेरे पे ग्रो कर गए। मेरे हिसाब से बहुत अच्छे आइकन्स है, मतलब कार्टूनिश नहीं रहे जैसे पहले थे, अब काफ़ी अच्छे रहते हैं, मतलब मॉडर्न फील देता है पूरी की पूरी। अब 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के बारे में बात करूँ तो उसमें होता क्या है कि ना स्क्रॉलिंग अगर आप करते हो बहुत ज़्यादा या फिर कोई भी ऐप खोलते हो, जो एनिमेशंस आती है वो ज़्यादा स्मूथ फील होती है हमें, मतलब दिखने में ही स्मूथ फील होती है। और ऑब्वियसली वो परफॉर्मेंस भी मतलब कहीं ना तो ऐसा लगता है कि बंदे को कि इस फ़ोन की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, मतलब मक्खन चलता है फ़ोन। तो ये चीज़ मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश होने की वजह से भी आपको कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फील होगा कि हाँ फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। अगर मैं आप लोग को पबजी खेल कर दिखाऊँ थोड़ी देर, तो अगर आप ध्यान से देखो तो बहुत सारी डिटेल भी आपको देखने को मिलेगी। और मैं अच्छी खासी सेटिंग्स पे खेल रहा हूँ, हाई सेटिंग्स के अंदर, तो फ्रेम लॉस भी काफ़ी कम है और गेम भी काफ़ी स्मूथ चलता है। काफ़ी लोग अब सोच रहे होंगे कि हीटिंग का क्या मतलब स्टेटस है, क्या ये हीट करता है फ़ोन? तो मैंने अभी तक बिल्कुल भी ना ही स्ट्रेस टेस्ट में मैंने फील किया ये हीट करता है, ना मैंने gaming में फील किया। और एक और बात आप लोग को बताना चाहूँगा, realme UI ना बहुत सारे नए नए फीचर्स के साथ आ रही है। और अब मेरा फेवरेट फीचर है डॉक वॉल्ट। जितनी भी आपकी गवर्नमेंट आईडीज़ होती है आप इस फ़ोन के अंदर स्टोर करके रख सकते हो, जिससे आपको हर जगह कैरी ना करनी पड़े। तो ये फीचर ऐड करना फ़ोन के अंदर मतलब मेरे हिसाब से बहुत अच्छा रहता है, मैं यूज़ करता अगर पर्सनली होता तो। बाकी और भी बहुत सारे इसके अंदर हमें सिक्योरिटी के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, और ख़ासकर सिक्योरिटी के ऑप्शन होना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है। आप लोग को बता देता हूँ, कोई भी ऐप अगर कोई इससे परमिशन मांगती है realme UI के अंदर, जैसे लगा लो फ़ोन की मांग ली या फिर किसी भी चीज़ की, तो ये ब्लैंक पेजेस की परमिशन दे देता है इसका फ़ोन, मतलब कि सिक्योरिटी के लिए बहुत अच्छा है, इतना समझ लो।
अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की बैटरी लाइफ के बारे में तो मैं इस फ़ोन को अराउंड तीन चार दिन से यूज़ कर रहा हूँ और बीच में दो तीन बार फॉर्मेट भी हुआ है। तो मैं आप लोग को बता सकता हूँ कि पूरा एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर देखने को मिल जाता है और रात को फिर भी पंद्रह बीस परसेंट बैटरी बच जाती है। तो बैटरी लाइफ तो बहुत अच्छी है और मैंने नाइन्टी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ इसको यूज़ किया था। और हाँ, सबसे अच्छी बात जो इसकी चार्जिंग टेक्नोलॉजी है थर्टी वोट की, मैंने एक चीज़ नोटिस की, हम लोग टेस्ट कर रहे थे gaming के टाइम पे, मैंने आधा घंटा gaming की है और आधे घंटे के अंदर ये ज़ीरो से लेके सिक्सटी टू परसेंट तक ये चार्ज हो गया था फ़ोन। तो मुझे बड़ी सही लगी कि यार आधे घंटे के अंदर मतलब पूरी हैवी gaming के अंदर भी ये फ़ोन कितने जल्दी चार्ज हो रहा है। बाकी ये फुल चार्ज हो जाता है पूरा एक घंटे के अंदर। तो ये बहुत अच्छा बेंचमार्क है, gaming करते समय भी आप अच्छा खासा फास्ट चार्ज कर सकते हो इसको। और अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन के बारे में कि आपको फ़ोन खरीदना चाहिए या फिर नहीं। तो हाँ भाई, आप बिल्कुल खरीद सकते हो। फ़ोन जो है बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स के साथ आता है और सबसे मेन बात ऑप्टिमाइजेशन इस फ़ोन की अच्छी है। मुझे फ़ोन खासकर डिज़ाइन वाइज दी बेस्ट लगा है, मतलब मुझे बहुत खूबसूरत लगा है फ़ोन। अब यहाँ पर वीडियो खत्म हो जाती है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन रह जाता है इससे रिलेटेड तो आप मेरे को ट्विटर पर पूछ सकते हो एट शौकीन संचित, मैं वहाँ पर बहुत एक्टिव रहता हूँ। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर कर ज़रूर जाना और सब्सक्राइब करके हमारी टेक चैनल में क्वालिटी भी रखते हैं। अगले मिलते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग।